दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हमें ट्वेल्थ के बाद क्या करना चाहिए, क्योंकि जब हम ट्वेल्थ पास करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे करियर ऑप्शंस होते हैं और बहुत से सारे बहुत कोर्सेस होते हैं। हमें लेकिन राइट करियर ऑप्शन को चुनना चाहिए। हमारा जिस फील्ड में इंटरेस्ट हो हमें उसे चुनना चाहिए। और आज मैं बताऊंगा कि हमें बारह के बाद क्या करना चाहिए। चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जो क्लास ट्वेल्थ होता है उसे हम दो तरीके से पास करते हैं, यानी कि दो तरीके के लोग उसे क्लियर करते हैं मेनली। एक होता है पीसीएम, दूसरा होता है पीसीबी। पीसीएम यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, पीसीबी यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। सबसे पहले हम इसकी बात करते हैं, यानी कि पीसीएम की बात करते हैं। दोस्तों, जो पीसीएम वाले लोग होते हैं उनकी सबसे पहली सबसे पहली जो प्रायोरिटी होती है वह इंजीनियर। इंजीनियर करने के लिए वह, वह और इंजीनियर बनने के लिए वह btech कोर्स करते हैं और btech कोर्स में एडमिशन लेने के लिए वो लोग जेईई मेन और जेईई एडवांस का पेपर देते हैं जो एनटीए कंडक्ट करवाती है। और उन उसके बाद जो सेकंड प्रायोरिटी होती है पीसीएम वालों की, वो होता है B.Sc. B.Sc करते हैं। B.Sc करने के बाद वह एक टीचर बन सकते हैं। और B.Sc के बाद जो थर्ड प्रायोरिटी होती है वह होता है ba. ba करके भी हम टीचर बन सकते हैं। ba करने के बाद हम बीटीसी करें, बीटीसी करने के बाद बीएड करें, और, और बीएड करने के बाद हम एक टीचर बन सकते हैं। उसके बाद जो पीसीएम वालों की जो अगली प्रायोरिटी होती है वो होती है bcom. bcom कर कर वह, जिसका फुल फॉर्म होता है बैचलर ऑफ कॉमर्स, यानी कि वह कॉमर्स कर सकते हैं। और उसके बाद जो लास्ट प्रायोरिटी होती है वो होता है LLB. जो लोग लॉ के फील्ड में जाना चाहते हैं वह LLB कोर्स करते हैं। अब जानते हैं हम पीसीबी वालों के विषय में। दोस्तों, जो जो लोग फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो से अपना ट्वेल्थ क्लियर करते हैं उनकी सबसे पहली प्रायोरिटी होती है डॉक्टर। डॉक्टर उनकी सबसे पहली प्रायोरिटी होती है और डॉक्टर बनने के लिए उन्हें mbbs कोर्स करना पड़ता है। और mbbs कोर्स को में एडमिशन लेने के लिए उन्हें नीट का एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ता है। नीट का एग्ज़ाम उन्हें क्लियर करना पड़ता है और नीट भी एनटीए द्वारा कंडक्ट किया जाती है। और उसके बाद जो उनकी सेकंड प्रायोरिटी होती है वो होता है फार्मेसी। फार्मेसी यानी कि बी फार्मा और डी फार्मा करते हैं। उसके बाद दोस्तों जो उनकी अगली प्रायोरिटी होती है वह होता है B.Sc. B.Sc कर कर वह एक टीचर बन सकते हैं और ba, उसके बाद ba उनकी प्रायोरिटी होती है। और जो उसके बाद प्रायोरिटी होती है वो होता है bcom, वो लोग bcom करते हैं। और जो अगली प्रायोरिटी होता है वह LLB. जो लोग लॉ के फील्ड में जाना चाहते हैं, लॉ के फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, वकील बनना चाहते हैं, वो लोग LLB कोर्स को करते हैं। अब जानते हैं पीसीएम और पीसीबी वाले आप जानते हैं B.Sc और B.A करने के बाद आप किस तरह गवर्नमेंट जॉब को पा सकते हैं। गवर्नमेंट जॉब पाने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले ग्रेजुएट होने होना पड़ेगा और ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के लिए आपको B.Sc या फिर B.A करना होगा। B.Sc और B.A करने के बाद आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर सकते हैं। सिविल सर्विसेज के के अंतर्गत दोस्तों आईएएस, आईपीएस, पीसीएस इत्यादि की तैयारी आप कर सकते हैं और इन, इन सब की तैयारी करने के बाद आप एक सिविल सर्वेंट बन जाते हैं। दोस्तों ये था कंप्लीट नॉलेज बारह के बाद हमें क्या करना चाहिए इसके विषय में। दोस्तों यदि आपको इनमें से किसी एक पर्टिकुलर कोर्स के ऊपर वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। तब तक के लिए आप दोस्तों ऐसी जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।